नमस्कार साथीोज आरकन फाइटर्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज हम लोग कि JSC CJL का हिंदी पेपर 2 का दोस्ते हम लोग practice कर चुके हैं जो लोग अभी तक नहीं देखे हैं वह प्लेलिस्ट बना हुआ है वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं तो दोस्तों आज हम लोग इसमें टोटल जो है दोस्तों 26 मोडल प्रेक्टिस सेट है जो पांच हो चुका है दोस्तों आज हम लोग प्रेक्टिस सेट छे करेंगे और छेतरी भासा जो है दोस्तों हिंदी पेपर टू है जो हिंदी रख्योंगे उसके लिए है तो सिज्जिल का एक्जाम जल्द होने वाला है दोस्तों कि सब्टमबर तक संभावित कि इसमें दिया गया है इसका तो चलिए दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं और कि मौडर प्राक्टीजेटिटश करते हैं और जिनको पीडिएप सा कचते दोस्तों और टेलिग्राम चैनल से जुड़के ले सकते हैं पहला कोसरे अपभरंश के पर्थम एतिहासीक व्याकरण की रचना किसने की तो इसका अंसर हो है हमचंदर option यह हो जाएगा answer next question है देश के कितने भासाओं को सविधान की आठवी अनुसुची में सामिल किया गया है इसका answer क्या हो जाएगा दोस्तों इसका answer हो जाएगा 2 हो जाएगा option C हो जाएगा नेक्स्ट को सेने मोहन राकेस दौप पहली कहानी संगरह इंसान के खंडहर कब परकासित हुआ तो कब परकासित हुआ दोस्तों इसका अशर हो जाएगा अप्शन B हो जाएगा 2018 स्वी में नेक्स्ट को सेने है विस्व में सरवाधिक बोली जाने वाली विश्व की तिसरी सबसे बड़ी भासा कौन सी है तो कौन सी है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा हिंदी अप्सन C हो जाएगा हिंदी नेक्स्ट कोच्चन है परक सुनिता त्याग पत्र जैनेंद्र की कौन सी बिधा है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों अप्सन C हो जाएगा उपन्यास नेक्ट कोशन है ग्यानपिठ पुरसकार से शमानित हिंदी साहितेकार है इसका अंसर क्या हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा अमर कांत अप्सन ये इसका सही अंसर हो जाएगा next question है कविता कवी ब्यक्तित्व की अभी ब्यक्तिन नहीं ब्यक्तित्व से पलायन है या कथन है इसका अंसर हो जागा दोस्तों इलियट ऑप्शन यह हो जाएगा इलियट का कथन है नेक्स्ट को सेन हो जाएगा नेक्स्ट को सेन है शंसार देखे अब हमारे सजन सजन में मिरित पड़े करते हुए या घोसना वे हो गए उठकर खड़े इस पद में कौन सा रस है इसका अंसर क्या हो जाएगा दूस्तों रौदर रस है कौन सा रस है रौदर रस नेक्स्ट को सेन है नेक्स्ट कोशन है यूरोप में बिहार बिहारी सतसें के समकच कोई रचना नहीं है यह कथन निम्न में से किसका है तो यह कथन किसका है दोस्तों यह जोर्ज गिरियर्शन का किसका है जोर्ज गिरियर्शन का नेक्स्ट कोशन है नीलम देश की राजकनिया कहानी में तीन महलों की स्वामिनी कौन है तो कौन है दोस्तों तो राजकनिया है इसका अंसर राजकनिया हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है तुलसी दास ने कहा है कि विनास काल में मनुस्य की बुधी भरष्ट हो जाती है इसका अंसर ऐपसंट D हो जाएगा मिष्वाकी next question है next question है काभцы हेत्वओं में विवत्तपति का सही अर्थ क्या है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों ऐपसंट B हो जाएगा शब्द ग्यान नेक्स्ट कोशन है भारत महीमा कविता में चीन को क्या मिला तो भारत महीमा कविता में चीन को क्या मिला दोस्तों इसका अंसर ओप्षन भी हो जाएगा ग्यान क्या मिला ग्यान मिला नेक्स्ट कोशन है आधिकाल के आधिकाल को चारनकाल नाम किस ने दिया किस ने दिया दोस्तों तो ये जोर्ज ग्रिसियर्शन ने दिया किस ने दिया जोर्ज ग्रियर्शन नेक्स्ट कोशन है निमनलिखित में से किस ने भारत तेंदू पूर्व यूग में विसुध संस्कृति निष्ट हिंदी की हिमायत की इसका अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों ओप्सन भी हो जाएगा राजा लचमन सी नेक्स्ट कोशन है कविता करना अनंत पुन्य का फल है इस दुरासा और अनंत उतकंठा से कभी जीवन बैतित करने की इच्छा हुई यह सनवाद पंक्ती जैस संकर परसाद के किस नाटक की है इसका अंसर क्या हो जाएगा उप्सन सी हो जाएगा असकंद गुप्त नेक्स्ट कोशन है धुमील दुवारा निमनलिक्षित में से कौन सा कविता लिखी गई है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों लोहे का स्वाद मैं हूँ मोची राम यह सभी हो जाएगा उप्सन डी हो जाएगा इसका अंसर नेक्स्ट कोशन है भारत मुनी दुवारा निर्दिष्ट सात्वीक भावों का इनमें से कौन सा समुष शही है इसका अंसर ऑप्सन सी हो जाएगा दोस्तों वेपत्थू वयवावर अर्शू रोमांज अस्तम्भ ऑप्सन सी हो जाएगा अंसर नेक्स्ट कोशन है पानी में आग लगाना मुहावरे का अर्थ क्या है तो पानी में आग लगाना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा अस संभाव कारी को संभाव कर डालना ऑप्सन भी हो जाएगा अंसर next question है नर की और नल नीर की गती एकके करी जोए जे तो नीच्चो है चले ते तो उची होए किनकी युकती है तो ये किनकी युकती है दोस्तों इसका answer option C हो जाएगा बिहारी लाल का है किसका है बिहारी लाल next question है सैसन जोतन दुहू मिली गेल दुदूहल बल्ले दत परी गेल कब हूँक बांधै कचक बंधुक बंधुक विचारी कब हूँ छापए अंग कब हूँ उधारी इन पंक्तियों के लेखक कौन है ये जो पंक्ति रुस्तों इनका लेखक कौन है इसका answer हो जाएगा बिद्य सब्धार्थों शगुना बंध लंक्रिती पुनह कवापी उक्ति किस अचारी की है इसका answer हो जाएगा दोस्तों उप्शन सी हो जाएगा मम्मट की किसके मम्मट नेक्स्ट कोशन है हिंदी आलोचना के छेत्र में आचारी रामचंद्र शुकल के बाद किस आलोचक का नाम ब किसका लिया जाता है दोस्तों बड़े सम्मान से इसका answer हो जाएगा नंदू लारे बाजपई बी हो जाएगा इसका answer नेक्स्ट कोस्टन है जैनेंदर की पहली कहानी खेल का परकासन किस पत्रिका में हुआ इसका अंसर हो जागा दोस्तों विसाल भारत पत्रिका ओप्शन ये हो जाएगा अंसर नेक्स्ट कोस्टन है विद्यापती ने अपना कौन सा गरंथ मैथली भासा में लिखा है इसका अंसर हो जागा पदावली नेक्स्ट कोस्टिन है हिंदी का पर्थम महा कभी कोन है हिंदी का पर्थम महा कभी कोन है दोस्तों कोन है श्वेंभू श्वेंभू जो है दोस्तों वो हिंदी के पर्थम महा कभी है नेक्स्ट कोस्टिन है आधुनिक हिंदी के जनक किसे कहा जाता है अधुनिक हिंदी का जनक किसे कहा जाता है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा भारत तेंदू हरिस्चंद्र ओप्सन यह हो जाएगा इसका अंसर नेक्स्ट कोशन है गोरखनाथ ने कौन सा मार्ग हिंदी साहित्य में चलाया था इसक चक्रोवाला योगमार्ग नेक्ष्ट कोशन है निम्निलिकीत में से कौन साहित्य इतिहास लेखक नहीं है कौन नहीं है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा उप्शन भी हो जाएगा जैसंकर परसाद नेक्ष्ट कोशन है संत कभीर जी ने इस वर्ग के कितने सब रूप को जाना है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों एक रूप को अप्शन ये हो जाएगा इसका अंसर नेक्ष्ट कोशन है मैला आचल का कथाकाल कितने वर्षों का है इसका अंसर हो जागा दोस्तों, दो वर्ष का, कितने गए, दो वर्ष हो गए, नेक्स्ट कोशन है, the foundation of aesthetics किसकी रचना है, इसका अंसर हो जागा दोस्तों, आईए रिचर्ट्स की रचना है, आईए ये रिचर्ट्स, नेक्स्ट कोशन है, फोट विलियम कॉलेज कलकत्ता के संबंध में निम्निलिखित में से कौन सा कथन शही नहीं है दोस्तों उसके बारे में पूछा जा रहा है इसका अंसर हो जाएगा उप्शन C हो जाएगा आधूनिक भारतिय भासाओं की जानकारी नहीं दी जाती थी संबंध के उपर ही ठाड़ो रहिबे के जोग यह पंगती किसकी है यह पंगती जोह है बहुसंक किसकी सूरदास की मृतिव कब हुई सूरदास की मृतिव कब हुई दूस्तों उस्ण 1583 में 1583 में 1583 मिने नेक्ष्ट कॉस्टेम है मध्वा पार्थ में सिली जगह में सोते हुए बालक ने किसका पुराना कोट लिया था तो किसका लिया था दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा सराभी का option C हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है गोदान महाकाव यह किसकी रचना है तो गोदान जो है दोस्तों वह किसकी रचना है यह जो है आपका दोस्तों प्रेम्चंद की इसके हैं प्रेम्चंद की नेक्स्ट कोशन है कॉमा धुर्वस्वामिनी के पास क्यों जाती है तो क्यों जाती है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा दुरुस्वामिनी के पर्ति प्यार के कारण, option C हो जाएगा answer, next question है, वीर गाथा काल के सर्वस्रेश्ट कभी माने जाते हैं, तो किसे माने जाता है दोस्तों, तो इसका अंसर हो जाएगा, चंदबर्दाई, क्या हो जाएगा, option यह हो जाएगा, चंदबर्दाई, next question है, तुलसी दास की पर्ति पालिकावासी कौन थी, तो कौन थी दोस्तों, तो चुनिया थी, option B हो जाएगा, इसका answer, next question है, हिंदी के आधुनिक काल के काभी की एक विसेस्ता क्या है, इसका answer, option C हो जाएगा, इसमें जीवन की विभिन समस्याओं और उनके समधान को अस्थान मिला, next question है, कहानी नीलम देश की राज कन्या किस लेखक दोवारा लिखी गई है, तो किसके दोवारा लिखी गई दोस्तों, जैनेंद्र कुमार के दोवारा, option यह हो जाएगा, answer, next question है, जाएसी के सिंगार में मानसिक पच्छ पर्धान है, सारिक गोन है, यहां कथन किस अलोचक का है, इसका answer हो जाएगा, option यह हो जाएगा, बिजय देव, नराइन, साही, option यह इसका answer हो जाएगा, next question है, अमीर खुसरो के गुरु कौन थे, तो अमीर खुसरो के गुरु कौन थे, दोस् यह हो जाएगा इसका अंसर नेक्स्ट कोशन है बिहारी के अनुसार इसवर कैसे प्राप्ट हो सकते हैं कैसे प्राप्ट हो सकते हैं इसवर दोस्तों बिहारी के अनुसार इसका अंसर हो जाएगा बिहारी अंडबरों को त्याग कर मन की सुधता से अप्शन ये इसका अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है मैथली सरन गुप्त दोवारा रचित काबी असोधरा में रात को असोधरा को छोड़कर सिधी हेतु कौन जाता है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों ओप्शन ये हो जाएगा उनका श्वामी नेक्स्ट कोशन है भारत तेंदु हरिस्चंद्र का जीवनकाल क्या है तो क्या है दोस्तों जीवनकाल था अठारस सो पचास से अठारस सो पचासी स्वी next question है सितल चंदन चंद नहीं अधिक अगनिते जानी काभी पंक्ती में पर्युक्त अलंकार है तो कौन सा इसमें अलंकार है दोस्तों रूपक इसका अंसर हो जाएगा रूपक अलंकार next question है दिल्ली में एक मौत कहानी के अधार पर लेखक के बगल वाले कमरे में जूतों पर पॉलिस कौन कर रहा है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों वास्वती option ये हो जाएगा अंसर next question है रस्खान अपनी आखों से क्या देखना चाते थे तो क्या देखना चाते थे दोस्तों तो ब्रज के वन वाग वा तलागे को option बी हो जाएगा अंसर next question है बरबरता की पहली सीड़ी से सभ्यता की अंतिम सीड़ी तक यूध मनुस्य जाती को साथ देता आया है यह कथन किस निबंद से उद्बत है तो किसे है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा यूध और नारी option बी हो जाएगा इसका अंसर next question है भारत तेंदू हरिश्चन द्वारा रचीत शवईया में शंकलित दूरिगो का अर्थ क्या है तो क्या है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा शामने option यह हो जाएगा सामने next question है शिवराज भूसन में कितने अलंकारों का निरुपन हुआ है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों 105 option यह हो जाएगा answer next question है राग दरबारी उपन्यास का घटन अस्थल कौन सा है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा शिवपाल गंज option यह हो जाएगा answer next question है भूसन जी के परमुख आसरे दाता कौन थे दोस्तों इसका अंसर अंसर अप्शन टी हो जाएगा उपलुक्त सभी है छातरपती सिवा जी साहू जी और राजा छतर साल next question है इमान बगल में दबाना मुहावरा का सही अर्थ है इमान बगल में दबाना इसका मुहावरा का क्या अर्थ है दोस्तों इसका answer हो जाएगा बैमानी करना option B हो जाएगा बैमानी करना next question है भारत सरकार ने लेखिखा महादेवी बर्मा को किस पुरुसकार से समानित किया किस पुरुसकार से समानित किया दोस्तों इसका answer हो जाएगा पदम भुसन और ग्यानपिट पुरुसकार ये तीनों से तो इसका answer option D हो जाएगा प्रुक्त अजोधिया कांड उसके बाद अरने कांड उसके बाद किसकिंधा कांड option B हो जाएगा इस कांसर next question है पन्यास मैला आचल में हिंदू विस्विद्याले में परवेश के समय परसांत ने अपने पिता का क्या नाम लिखवाया था क्या नाम लिखवाया था दोस्तों डॉक्ट किस आयू में हुआ इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों 34 वर्ष चार महिने की अत्पायू में option D हो जाएगा answer next question है पलेटो किसका सिस्ष्य था तो यह जो था दोस्तों सुकरात का सिस्ष्य था option यह हो जाएगा answer next question है हिंदी में गर्धे का प्राचिंतम रूप किस गरंत में मिलता है किस में मिलता है दोस्तों 84 वैष्णों की वार्था ऑप्सन यह हो जाएगा answer next question है मैं हूँ सिर्षक कविता का मूल भाव क्या है दोस्तों इसका अंसर हो जाएगा निम्न वर्ग का निम्न वर्ग की सन्वेदना option B हो जाएगा answer next question है भक्तमाल में दिये गए रामानंद के पर्थम चार सिस्यों का सही अनुकरम क्या है सही अनुकरम क्या है दोस्तों इसका answer हो जाएगा अनन्तानंद शुखानंद सुरसुरानंद और नरह अर्यानंद option B हो जाएगा इसका answer next question है कभिर्दास की भासा थी कभिर्दास की भासा क्या थी दोस्तों कभिर्दास की जो भासा थी हो सदुखडी थी क्याते सदुखडी option c हो जाएगा answer next question है जै संकरब्रसाद किस कावेधरा के प्रांध परतिष्ठव में मन्य है इसका answer option c हो जाएगा चायावाद next question है हर वारा की प्रांचन प्रांचनद्स चोहान ने रामायन महानाठक कि रचना किस वर्स की तो किस वर्ष की दोस्तों तो यह सेलोसो दस हिस्वी नेक्स्ट कोशन है पार्डर्ष वर्थ द्वारा रचित गरंत लिरिकल वैर्डस का पर्कासन वर्ष क्या है इसका परकासन वर्स जो है दोस्तों वो 1708 इसफ़ी है Next question है तुलसी दास्की किस रचना का सम्बन जो 30 से है इसका अंसर option D हो जागा दोस्तों रामाग्या प्रशना वली क्या हो जागा Next question है प्रैमचंद की पहली कहानी शंग्रक का की नाम थी प्रम्चिंद की पहली कहाणिस शंगरा की नाम क्या थी दोस्तों? इसका अंसर हो जाएगा सोजे बतन ऐप्षन सी हो जाएगा इसका अंसर नेक्स्ट कोश्चन है मैथली सरन्द गुप्त दौरा रचित कावियों की शंख्या कितनी मानी जाती है? कितनी मानी जाती दोस्तों 40 option यह हो जाएगा इसका answer next question है डिंगल भासा में रचित किस सदी के आगमन के साथ ये मिलने लगते हैं तो 15 सदी का option C हो जाएगा 15 सदी का next question है बलराम सिर्शक कविता में किसकी चिंतन सिल मुदरा का वर्नन है इसका answer हो जाएगा दोस्तों कृष्ण के option B हो जाएगा answer next question है बिहारी और राजस्थानी को हिंदी के अंतरगत रखने के लिए किसके मत तर्क किया पेच्छा भावना और तथियों पर आस्रीत है इसका answer हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा डॉक्टर हर्देव बिहारी डॉक्टर सर्यू परसाद अगरबाल और डॉक्टर भोला नात्तिवारी ये तीनों हो जाएगा दोस्तों इसका answer option D हो जाएगा ये सभी next question है परिंदे किसकी रचित कहानी संग्रा है तो परिंदे जो है दोस्तों वो किसकी रचना है इसका answer हो जाएगा निर्मल बर्मा उफसन यह हो जाएगा निर्मल बर्मा next question है निराला का समंध किस पत्रीका से है दोस्तों इसका answer हो जाएगा मतवाला option D हो जाएगा एक आंसर क्वासराकि नेक्स्ट कोंषे नईने किन गरंथ को लोगेंगों के लिए हिरदे का हार कहा है इसका एक स्था humble दोस्तों ऑप्शन ही हो जागा राम चरुत मानश और नेक्स्ट कोशन है नई में राला कर दें राम की सक्टी पुजा की रचना रानध को है इकाकी जीवन से तरस्त है option B हो जाएगा इसका अंसर next question है कलगी बाजरे की कवीता में कभी ने किन उपमानों की बेत्यकता शमाप्त हो गई है बताया है इसका अंसर जो है दोस्तों क्या हो जाएगा चांद और कमल option C हो जाएगा दोस्तों यह भी दोनो next question है राग दरबारी उपन्यास किस सहली में लिखा गया है तो राग दरबारी उपन्यास जो है दोस्तों वह आपका रिपोतांज सहली में लिखा गया है next question है असोधरा और कैकेई का अनुताप कवीता किस कवी की रचना है तो मैथिली सरन गुप्त की है option B हो जाएगा answer next question है अस्पाल ने निम्न वर्गिये तथा निम्न मध्य वर्गिये जीवन का करुनापूर्ण चितरन किसमे किया है इसका answer option ये हो जाएगा कहानियों में next question है जैसंकर परसाद ने कहां तक की पढ़ाई की थी तो जैसंकर परसाद जो है दोस्तों कहां तक पढ़ाई की थी तो ये आठवी तक की थी option C हो जाएगा इसका answer next question है मैला आचल उपन्यास की सारी कथा केंदर बिंदू कौन सा गाउं है इसका answer हो जाएगा दोस्तों मेरी गंज गाउं हो जाएगा option B हो जाएगा answer next question है गवदान पाठ में हर वर्ष सेमरी गाउं में धनुसक का उत्सव कौन करवाते थे कौन करवाते थे दोस्तों इसका answer हो जाएगा option C हो जाएगा next question है परिंदेस संगरह में संकलित कहाणियों की संख्यां है तो 9 है कितने हैं? next question है अस्पाल को 1970 रिश्वी में कोन सा पुरुसकार दिया गया था? सोवियत लेंड पुरुसकार option B इसका अंसर हो जाएगा next question है रमधारेशी दिनकर ने कुरुचेतर में किसका आलंबन लेकर यूद की समस्या को उपस्थित किया है इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों भिस्म एवं उधिश्टर दोनों का उपसन शी हो जाएगा इसका अंसर नेक्स्ट कोशन है परिंदे कहानी की कथा क्या थी तो परिंदे कहानी के कथा क्या थी दोस्तों कोन वेंटर स्कूल option यह हो जाएगा इसका answer next question मैला आचल उपन्यास में भारत के किस वर्ग का सोसन किया गया है इसका answer हो जाएगा दोस्तों ग्राम option भी हो जाएगा इसका answer next question राग दर्बारी उपन्यास में कौन थे टो रंगनात के मामा जो थे दोस्तों कोन थे वैश्जीत थे इसका answer option D हो जागा महादेवी बर्मा नेक्स्ट question है प्रेम मलिका, प्रेम फुलवारी, प्रेम श्रोवर, प्रेम माधुरी अर्शुत रंग रचनाएं किसकी है यह सब जो रचनाएं दोस्तों वो किसकी है तो यह है भारत तेंदू हरिस्चंद option C हो जागा answer नेक्स्ट question है दिल्ली में एक मौत किसकी रचित कहानी संग्रा है तो किसकी है दोस्तों इसका answer हो जागा कमलेशवर, option B हो जागा इसका answer नेक्स्ट question है असपाल जी का जन्म कब और कहां हुआ था तो असपाल जी का जन्म दोस्तों कब और कहां हुआ था इसका अंसर जो है 1903 इसवी में हुआ था और फिरोजपूर में हुआ तो अप्सन डी हो जागा इसका अंसर तो दोस्तों आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुता है फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट मोडल प्रेक्टिस रेट लेकर आएंगे तब तक के लिए धन्यवाद